वेलकम बैक, क्या हाल है। ये रहा vivo T3 5G और इस फोन में आपको out of the box Android 14 और फन टच OS 14 देखने को मिलता है। वेल, मैं इस फोन को पिछले कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं और आज की वीडियो में आपको vivo T3 5G के 50 plus hidden feature and tips and tricks बताने वाला हूं, जिनको अगर आप लोग यूज करोगे तो आपका फोन यूज करने का जो एक्सपीरियंस है वो और भी एनहांस हो जाएगा। आपको लगेगा कि आपने जो पैसा फोन के ऊपर खर्च किया है वो आप लोग वसूल कर रहे हो। इस फोन में आपको बहुत सारे hidden feature, tips and tricks देखने को मिलते हैं, जैसे कि कैमरा के अराउंड रिंग लाइट का effect, colour customization, always on display, voice enhancement, voice changer वगैरह वगैरह बहुत सारे हिडन फीचर आपको इस फोन में देखने को मिलते हैं। तो अगर आप लोग vivo T3 5G ले रहे हो, लेने वाले हो तो वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करना ताकि आप लोगों को इस फोन के सब फीचर्स के बारे में पता चल जाए। तो चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को भी लाइक कर देना। सबसे पहले हिडन फीचर की बात करें तो इस फोन में आपको वायरलेस कीबोर्ड माउस का सपोर्ट ही मिलता है। ओटीजी कनेक्शन से आपने इस फोन के अंदर जो वायरलेस कीबोर्ड और माउस है उसको अटैच करना है कुछ इस तरीके से। इतना लगाने के बाद अगर आप लोग देखो तो यहां पर मैं अपने पूरे फोन को माउस की ऐप से कंट्रोल कर रहा हूं। नोटिफिकेशन पैनल को ऊपर करना है, नीचे करना है, किसी ऐप को ओपन करना है, क्लोज करना है एंड फोन को मूव करना है, ये सब कुछ मैं अपने कीबोर्ड और माउस की हेल्प से कर सकता हूं। तो no doubt vivo T3 5G में आपको वायरलेस कीबोर्ड और माउस दोनों का सपोर्ट मिलता है। अब अगले फीचर की बात करें तो अगर आपने भी अपने फोन की होम स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरीके जो थ्री डी विजर्स है वो लगाने हैं, जैसे आप लोग इनके ऊपर क्लिक करोगे एनिमेशन भी देखने को मिलता है और यहाँ से आपका फोन भी क्लीन अप हो जाएगा और साथ में कितने स्टेप ट्रैकर्स आपने यहाँ पर पूरे दिन में स्टेप चले वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये करना भी बहुत ही आसान है। इसके लिए अपने फोन की स्क्रीन को पिंच करना है, नीचे आप लोगों को यहाँ पर थर्ड नंबर के ऊपर विजिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को सारे थ्री डी विजिट जो है वो देखने को मिल जाएंगे। जो भी आपको पसंद हो उसको होल्ड एंड टैप करके रखो और जहां पर आपने रखना होगा इसको सिंपली आप लोग वहां पर रख सकते हो और ये आपके फोन के अंदर आ जाएगा कुछ इस तरीके से, जो देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है और इसका काम भी बहुत ही यूजफुल है। अब इस फोन के अगले एक मेन इंपॉर्टेंट फीचर की बात करें तो वो फीचर आपको देखने को मिलता है गैलरी के अंदर। वह गैलरी के अंदर आपकी फोटोज होंगी और वीडियोज होंगी। मान लो आपने किसी फोटो और वीडियो का एक जो पीपीटी है, डॉक्यूमेंट है वो क्रिएट करना है तो वो आप लोग बहुत ही आसानी से इस फोन के अंदर कर सकते हो। फोटो को ओपन करना है, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करो, यहां पर आपको मिल जाएगा जनरेट पीडीएफ या आप लोग पावर पॉइंट की जो प्रेजेंटेशन है वो यहीं से क्रिएट कर सकते हो। आपको किसी भी थर्ड पार्टी ऐप को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। जो भी फोटो वीडियोस की आपने यहां पर पीडीएफ बनाना हो या आपने पीपीटी क्रिएट करनी हो उनको सेलेक्ट करो और यहीं से आप लोग उसकी पीडीएफ और जो पीपीटी है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो नो डाउट ये फीचर बहुत ही यूजफुल है और जो बंदे ऑफिस में काम करते हैं उनके लिए ये फीचर बहुत ही काम आएगा। अब अगले फीचर के बारे में बताने से पहले आपको इस फोन की जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो बता देता हूं, जो आपने फोन लेते ही सबसे पहले कर लेनी है। देखो इस फोन के अंदर आप लोगों को बहुत सारी प्री इंस्टॉल ऐप्स देखने को मिलती हैं और इनके अंदर आप लोगों को जो अनवांटेड नोटिफिकेशन है वो आती रहती हैं, तो इन सबको आप लोगों ने ऑफ कर लेना है। मेनली जो ऐप आपके काम के नहीं है उसको आप लोग अनइंस्टॉल कर लो, लेकिन इस फोन में आप लोगों को जो हॉट ऐप्स, हॉट गेम्स हैं वो भी देखने को मिलते हैं।
इन सबको आपने डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए आपको इस फोन में वी ऐप स्टोर देखने को मिलता है, इसके ऊपर आपने क्लिक करके ऐप इन्फो में जाना है। अगर ये डिसेबल हो या डिसेबल कर दो, अगर ना हो तो इसकी जो नोटिफिकेशन है इनको आप लोग बंद कर दें। इतना करने के बाद जो भी आपको अनवांटेड नोटिफिकेशन आती है उसको आप लोगों ने बंद कर लेना है। इसी के साथ इस फोन में आपको ब्राउजर भी देखने को मिलता है, इसकी भी अनवांटेड नोटिफिकेशन आती है तो इसकी भी नोटिफिकेशन को आप लोगों ने बंद कर लेना। उसके बाद जो अनवांटेड नोटिफिकेशन आपको आती रहती है बार बार वो आपको देखने को नहीं मिलेगी और जो क्लीन एक्सपीरियंस है वो भी हल्का फुल्का देखने को मिल जाएगा। और जो अनवांटेड ऐप्स हैं उन सबको आप लोगों ने डिलीट कर लेना है, ऐसी कोई ऐप जिसको आप लोग यूज नहीं करते। अब दोस्तों अगले फीचर की बात करें, देखो इस फोन में आप लोगों को जो गूगल का डायलर है वो देखने को नहीं मिलता। यहाँ पर आपको ऑफिशियली जो वीवो का डायलर है वो देखने को मिलता है, तो आप लोग बिना अनाउंसमेंट के जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो इस फोन के अंदर कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब देखो अगर आप लोग भी मेरी तरह इस फोन को सिंगल हैंड से यूज करना चाहते हो, आराम से पूरे फोन को आप लोग एक हैंड से कंट्रोल करो, तो ये सब कुछ आप लोग इस फोन में कर सकते हो। सबसे पहले आपको करना क्या है, मैं आपको यहाँ पर क्लोज करके बता दूं। आपने अपने फोन का जो नोटिफिकेशन पैनल है इसको डाउन करना है और यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मिनी स्क्रीन विंडो का। सिंपली आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और सिंगल हैंड से आप लोग अपने फोन को आराम से यूज कर सकते हो। अगर आप लोग राइट हैंड से यूज नहीं करना, लेफ्ट हैंड से करना चाहते हो तो इसको आप लोग चेंज भी कर सकते हो, जिस साइड में करना है वो साइड में कर लो एंड इसका जो साइज है उसको भी आप लोग कम ज्यादा कर सकते हो। तो नो डाउट ये फीचर बहुत ही काम का है। वेल, अब अगले फीचर्स की बात करें तो वो फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे सेटिंग्स के अंदर डिस्प्ले सेक्शन में। वेल, इस फोन में आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलते हैं, तो यहां पर कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले अडेप्टिव ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। ऑटोमेटिकली आपके जो लाइट एनवायरनमेंट की उसके हिसाब से आपके फोन की ब्राइटनेस कंट्रोल हो जाएगी। आई प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, डार्क मोड का सपोर्ट भी देखने को मिलता है और नो डाउट भाई इस फोन का जो डार्क मोड है प्योर ब्लैक आपको देखने को मिलता है, जो व्हाइट टोन आती है वो आपको बिल्कुल भी इस फोन में देखने को नहीं मिलेगी। इसी के साथ आपके फोन की जो स्क्रीन है उसके कलर्स अगर आपने चेंज करना है तो अपने हिसाब से आप लोग प्रोफेशनल तरीके से, ब्राइट तरीके से इस फोन की जो स्क्रीन है उसके कलर्स को आप लोग चेंज कर सकते हो। साथ में फॉन्ट एंड जो डिस्प्ले का साइज है वो आप लोग यहाँ सेट कर सकते हो। फॉन्ट का जो स्टाइल है वो भी आप लोग चेंज कर पाओगे। प्री इंस्टॉल आपको दो ही फॉन्ट देखने को मिलते हैं। साथ में स्टेटस बार है उसके वो भी आप लोग कस्टमाइज कर सकते हो। बैटरी का स्टाइल, बैटरी की जो परसेंटेज है उन सबको आप लोग अपने हिसाब से कंट्रोल कर पाओगे। तो नो डाउट इस फोन में कस्टमाइजेशन के भर भर के फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। और इस फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, चेंज करना है 60 हर्ट्ज के ऊपर करना है, 90 हर्ट्ज के ऊपर करना है, तो वो सब कुछ आप लोग अपने हिसाब से कर पाओगे। तो नो डाउट बहुत सारे इंटरेस्टिंग फीचर जो हैं डिस्प्ले सेक्शन में आपको इस फोन में देखने को मिलेंगे, जिनको यूज करने के बाद आपके फोन का जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो और भी एनहांस हो जाएगा। अब बहुत सारे बंदे देख रहे होंगे कि मैंने कैमरा के अराउंड ये क्या लगा के रखा है, तो ये है रिंग लाइट और ये बैटरी को भी इंडिकेट करती है और देखने में ही बढ़िया लगती है। आप ये अपने फोन के अंदर कर सकते हो। ये करना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपने एक ऐप डाउनलोड करनी है, ऐप का नाम है रिंग रिंग, जो कि ये रही, और ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपने जो ऐप है इसको ओपन करना है।
ओपन करने का यहाँ सबसे पहले इसको ऑन कर दो, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो, फिर इसके कलर्स को आप लोग एडजस्ट कर लो, दैट्स इट. और उसके बाद कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी और ये बैटरी को भी इंडिकेट करती है, तो नो डाउट और देखने में भी बढ़िया लगेगी। अब देखो इस फोन में आपको फन टच ओएस 14 और Android 14 out of the box देखने को मिलते हैं और भर भर के आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं। अगर आपने इस पूरे फोन को एक ही जगह से कस्टमाइज करना है तो उसके लिए आपने जाना है फोन की सेटिंग के अंदर, लॉक स्क्रीन एंड यहां पर आपको वॉलपेपर का सेक्शन मिलेगा। यहां से आप लोग अपने पूरे फोन को कस्टमाइज कर सकते हो। सबसे पहले आप लोग यहां से वॉलपेपर को चेंज कर सकते हो, उसके बाद जो थीम्स हैं फोन की वो आप लोग चेंज कर सकते हो। साथ में always on display का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले इसको ऑन करो एंड भाई भर भर के एओडी के स्टाइल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। जो एओडी का स्टाइल आपको पसंद है उसको आप लोग रख लो एंड रखने के बाद भाई बहुत ही अच्छे अच्छे स्टाइल जो है एओडी के आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ में यहाँ पर जो डिस्प्ले मोड है वो आप लोग चेंज कर सकते हो, जो आपको पसंद हो वो आप लोग सेट कर लो। नोटिफिकेशन आपको एओडी के ऊपर किस किस ऐप का चाहिए किसका नहीं चाहिए वो आप लोग यहाँ से सेट कर सकते हो। साथ में आप लोग जो लॉक स्क्रीन की सेटिंग्स हैं वो चेंज कर पाओगे और जो मेन कस्टमाइजेशन है वो आपको लॉक स्क्रीन की सेटिंग्स के अंदर देखने को मिलेगी। कस्टम लॉक स्क्रीन के ऊपर क्लिक करो और जैसे आईफोन के अंदर आप लोग अपने जो क्लॉक स्टाइल है उसको चेंज कर सकते हो, डेट का स्टाइल चेंज कर सकते हो, कलर्स चेंज कर सकते हो, वही स्टाइल आपको फन टच ओएस 14 के अंदर देखने को मिल जाता है। और साथ में यहां पर आप लोगों को और भी कस्टमाइजेशन के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे कि आपकी जो थीम है उसी के बेस्ड का आपको लॉक स्क्रीन वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। साथ में यहां पर आप लोगों के जो होम सेटिंग्स हैं, लेआउट है, आपको ऐप ड्रॉअर चाहिए या गूगल डिस्कवर चाहिए, ये सब फीचर भी इस फोन में देखने को मिल जाते हैं। और अगर आपने होम स्क्रीन का जो स्टाइल है वो चेंज करना है, स्टैंडर्ड मोड रखना है, ड्रॉअर मोड रखना है, ये सब फीचर आपको इस फोन में देखने को मिल जाएंगे, जिनको यूज करके आपका फोन यूज करने का जो एक्सपीरियंस है वो और भी एनहांस हो जाएगा। साथ में आपके जो नोटिफिकेशन पैनल के टॉगल्स हैं, किस तरीके का आप लोगों को नोटिफिकेशन पैनल चाहिए, ये सब कुछ आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पर सेट कर सकते हो। और अगर आप लोगों ने यहाँ पर जो मटेरियल आइकन पैक्स हैं उनको यूज करना है तो आपने system and app UI colour को ऑन कर दें, जो मटेरियल आइकन पैक्स हैं वो आपके फोन के अंदर एनेबल हो जाएंगे। तो भाई भर भर के कस्टमाइजेशन के जो फीचर हैं आपको इस फोन के लॉक स्क्रीन एंड जो वॉलपेपर सेक्शन है इसके अंदर देखने को मिलेंगे, जिनको यूज करके आपका जो फोन यूज करने का एक्सपीरियंस है बहुत ही नेक्स्ट लेवल का हो जाएगा। अब देखो अगर आपने भी इस फोन के अंदर जो नेटवर्क स्पीड है इसको एनेबल करना है तो इसके लिए आपने फोन की सेटिंग के अंदर जाना है, डिस्प्ले ब्राइटनेस का सेक्शन ओपन करो, यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा स्टेटस बार, इसके ऊपर क्लिक करके जो show real time network speed है इसको आपने ऑन कर देना है, ऊपर आपके फोन के अंदर नेटवर्क स्पीड है वो एनेबल हो जाएगी। अब देखो अगले फीचर्स की बात करें तो वो फीचर्स रहे डायनामिक इफेक्ट, और एंड्रॉइड 14 के अंदर भाई ये सब कुछ बहुत बढ़िया तरीके से काम करता है। सबसे पहले इस फोन में आपको एम्बिएंट लाइट इफेक्ट देखने को मिल जाता है, जो आप लोग अपने ऑन स्क्रीन डिस्प्ले के ऊपर एंड always on display दोनों के ऊपर इसको यूज कर सकते हो। आपकी होम स्क्रीन का जो राइट साइड से स्वाइप करने पर, लेफ्ट साइड स्वाइप करने पर क्या एनिमेशन रहेगा वो आप लोग यहां पर कस्टमाइज कर पाओगे। फिंगरप्रिंट आइकन का जो एनिमेशन है वो आप लोग यहां पर कस्टमाइज कर पाओगे। फेस रिकॉग्निशन का एनिमेशन है वो आप लोग यहाँ पर कर पाओगे। चार्जिंग एनिमेशन को आप लोग अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। यूएसबी लगाने पर जो नोटिफिकेशन आएगा, जो आपका एनिमेशन रहेगा, वो आप लोग चेंज कर सकते हो। स्क्रीन ऑन एंड ऑफ़ करने पर भाई कौन सा एनिमेशन रहेगा, वो आप लोग देख सकते हो। तो नो डाउट भाई इस फ़ोन के अंदर जो कस्टमाइजेशन के फीचर हैं भर भर के आपको देखने को मिलेंगे। इनको यूज़ करके बार बार आपको ऐसा लगेगा कि आप लोग कोई नया फ़ोन जो है, वो यूज़ कर रहे हैं। अब देखो इस फ़ोन के अंदर आपको बहुत सारी ऐप्स देखने को मिलती हैं और अगर आपने इस फ़ोन के अंदर किसी ऐप का क्लोन क्रिएट करना है या दो व्हाट्सएप इस फ़ोन के अंदर यूज़ करनी है, एक टाइम के ऊपर दो फेसबुक यूज़ करनी है तो ये सब कुछ आप लोग कर सकते हो। अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर जाना है, यहाँ पर ऐप का सेक्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऐप क्लोन का फीचर। तो यहाँ पर कुछ लिमिटेड ऐप्स हैं जिनके आप लोग क्लोन जो है वो क्रिएट कर सकते हो, लेकिन फ्यूचर में यहाँ पर और भी ऐप जो है वो वीवो वाले ऐड कर देंगे, जिससे आप लोगों के फ़ोन के अंदर जितनी भी ऐप्स हैं इन सब के आप लोग क्लोन क्रिएट कर सकते हैं। अब अगले फीचर्स की बात करें तो देखो अगर आपको इस फ़ोन के अंदर कोई नया सॉफ्टवेयर अपडेट आता है, आपने फ़ोन को अपडेट करना है, तो यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करो, कोई नया अपडेट आया होगा तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सिंपली आप लोग यहाँ से अपडेट कर सकते हो और ऊपर आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग्स देखने को मिल जाए, कोई ट्रायल वर्जन का अपडेट आएगा तो यहाँ से आप लोग अप्लाई भी कर सकते हैं। बाकी इस फ़ोन के अंदर आपको पांच हजार एमएच की बैटरी देखने को मिलती है और बैटरी ड्रेनिंग को रोकने के लिए बैटरी का सेक्शन अलग से देखने को मिलता है और इसके अंदर भी आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। Battery saver, super battery saver दोनों देखने को मिल जाते हैं। साथ में बैटरी हेल्थ एंड जो चार्जिंग है वो आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो। बैटरी हेल्थ का फीचर भी आपको इस फोन में देखने को मिलता है। इस टाइम के ऊपर हंड्रेड परसेंट बैटरी हेल्थ है और भी वगैरह वगैरह बहुत सारे जो चार्ट के फीचर्स हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। कौन सी ऐप आपकी कितनी बैटरी को ड्रेन कर रही है, ऐसी कोई ऐप जो आप लोग यूज नहीं करते तो उसको आप लोग यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो और जिसको डिलीट करने के बाद उसके बाद आपके फोन की जो बैटरी ड्रेनिंग है वो बिल्कुल भी नहीं होगी और इस फोन का जो बैटरी बैकअप है आराम से आपको एक दिन का देखने को मिल जाता है। अब देखो इस फोन के अंदर आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है और सिक्योरिटी तो भाई हर कोई अपने फोन के ऊपर लगा के रखता है। तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का सेक्शन मिलेगा जहां से आप लोग सिक्योरिटी पैच के अपडेट आते हैं, गूगल के अपडेट आते हैं, वो कर सकते हो। स्क्रीन लॉक आप लोग लगा सकते हो, फिंगरप्रिंट रख सकते हो, फेस लॉक रख सकते हो एंड एक्सटेंड लॉक का जो नया फीचर है वो आपको देखने को मिल जाता है। एक्सटेंड लॉक के अंदर अगर आपका डिवाइस किसी और फोन से कनेक्टेड है, उसको आपने ट्रस्टेड सोर्स बना के रखा है, तो ऑटोमेटिकली उस फोन के करीब आते ही आपका फोन अनलॉक हो जाएगा, आपको फोन अनलॉक करने की जरूरत नहीं है। तो ये फीचर भी काफी कमाल का है और ये फीचर बहुत ही कम फोन्स के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन no doubt Vivo T three five G के अंदर आपको ये फीचर देखने को मिलता है। और यहाँ पर प्राइवेसी के भी बहुत सारे फीचर्स जो हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। तो नो डाउट इस फोन में सिक्योरिटी भी आप लोगों को नेक्स्ट लेवल की मिलेगी। अब देखो अभी तक ये तो बात हो गई इस फोन के नॉर्मल नॉर्मल फीचर्स के बारे में। अब इस फोन के स्पेशल फीचर्स की बात करें तो इसके लिए आपने जाना है फोन की सेटिंग्स के अंदर। यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे शॉर्टकट्स एंड एसेसिबिलिटी के फीचर और यहां पर जितने भी इस फोन के जो आपको प्रीमियम फीचर्स हैं वो सारे के सारे देखने को मिल जाएंगे। इस फोन में स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाएगा, स्मार्ट विंडो और स्मार्ट साइड बार्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है।
कुछ इस तरीके से ये काम करेगी और यहाँ पर आप लोग इसको एडजस्ट भी कर सकते हो, कौन सी ऐप रखनी है, कौन सी नहीं रखनी है, और इसके कस्टमाइजेशन के फीचर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ आपको यहाँ पर S capture, S motion, quick action, power button hold करने के ऊपर आपको कौन सा चाहिए, लॉन्च गूगल असिस्टेंट चाहिए या पावर मेन्यू चाहिए, ये सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो नो डाउट भाई बहुत सारे जो प्राइवेसी के फीचर्स हैं और जो आपके प्रीमियम लेवल के फीचर्स हैं इस फोन में आपको देखने को मिल जाएंगे। Flash notification, task timer, accessibility वगैरह वगैरह बहुत सारे जो फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। अगर आप लोग इस फोन के फीचर्स को एक बार यूज करने लगोगे तो आप थक जाओगे, लेकिन फोन नहीं थकेगा, ये आपको और और नए नए फीचर्स जो हैं वो निकाल करके दे देगा। अब देखो इस टाइम पर मैं इस फोन के अंदर जो जेस्चर है उनको यूज कर रहा हूं बैक करने के लिए या क्लोज करने के लिए, लेकिन बहुत सारे बंदों को बटन चाहिए। तो बटन रखने के लिए आपने फोन की सेटिंग के अंदर जाना है, सिस्टम का सेक्शन ओपन करो, सबसे ऊपर सिस्टम नेविगेशन मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक कर दो। आप लोगों ने तीन बटन रखने हैं, जेस्चर रखने हैं, अपने हिसाब से सेट करके आप लोग रख सकते हो। मुझे यहाँ पर जेस्चर पसंद है तो मैं जेस्चर ही यूज कर रहा हूं। अब देखो इस फोन के gaming features की बात करें तो gaming features के लिए आपको सेटिंग के अंदर ही इस फोन के अंदर जो अल्ट्रा गेम मोड है वो देखने को मिल जाता है। आप लोग जैसे इसको ऑन करोगे, ऑन करने के बाद गेम साइड बार को ऑन कर दो एंड उसके बाद भाई फोर डी गेम वाइब्रेशन बहुत सारे वगैरह वगैरह जो gaming features हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। gaming features के डिटेल के बारे में मैंने इस फोन के गेमिंग टेस्ट के अंदर बताया, तो उस वीडियो को आप लोग जाकर के चेक कर लेना। अब इस फोन के कैमरा फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको होम स्क्रीन के ऊपर ही कैमरा की ऐप मिल जाएगी, पर जैसे आप लोग ऑन करोगे नीचे आपको सारे मोड्स देखने को मिल जाएंगे और इन मोड्स के फीचर को ऊपर नीचे करने के लिए ऊपर आपको सेटिंग का बटन भी देखने को मिल जाता है, जहां से आप लोग इस फोन के जो फीचर्स हैं उनको आगे पीछे कर सकते हो। अब कस्टमाइजेशन के लिए भाई फोटो का सेक्शन आपने ओपन करना है, सेटिंग का सेक्शन यहां पर आप लोग कंट्रोल करो और यहां से आप लोग पूरे फोन के जो कंट्रोल के फीचर्स हैं वो चेंज कर सकते हो। इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे जो भाई काफी अच्छे प्रॉपर तरीके से काम करते हैं। साथ में आप लोगों को फोन की जो वाटरमार्क है उसको यहाँ चेंज कर सकते हो, तीन चार आपको जो वाटरमार्क है वो देखने को मिल जाते हैं और वगैरह वगैरह मोर सेक्शन के अंदर आपको यहाँ पर बहुत सारे जो मोर के फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। Live photo, pro mode, slow motion, 50 megapixel, panorama, snapshot, dual view, super moon के वगैरह वगैरह बहुत सारे कैमरा फीचर्स भी आपको इस फोन में देखने को मिलेंगे। अब अगले फीचर की बात करें तो देखो इस फोन में आठ जीबी की रैम आती है, लेकिन इस फोन में रैम एक्सपेंशन का फीचर है, तो आप लोग अपने फोन की रैम को एट प्लस एट जीबी कर सकते हो। इस फोन में आपको सिक्सटीन जीबी की रैम भी मिलेगी। फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में ये थे vivo T3 5G के 50 plus hidden feature and tips and tricks, जिनको यूज करके आपका फोन यूज करने का जो एक्सपीरियंस है वो और भी एनहांस हो जाएगा। वेल, अगर आपको इन फीचर्स के अलावा किसी और फीचर्स के बारे में पता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, उन फीचर्स के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो बताने की कोशिश करूंगा। बाकी इतना इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।